यहां तक कि प्ले स्टोर एंप स्टोर से भी आप्स को अल्रेडी हटा दिया गया है अब सवाल यह है कि इन आप्स को बहुत सारे यूजर यूजर यूज़ करते थे तो अब वो कौन से आप को यूज़ करें दोस्तों यह वीडियो आपके लिए बहुत काम आने वाली है इसमें मैंने ऐसे मोस्ट यूज़ आप्स की रिप्लेस्मेंट के बारे हम बता है आइए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कौन से आप्स है इूज़ होने वाला आप है इंडिया में स्कीज़गा आप यूज़ कर सकते हैं DuckDuckGo को आपकी प्रáईविसी को सेक्याूर अगर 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 यूज कर सकते हैं share chart ये भी same work करता है आप इसको एक बार जरूर ट्राय करें बढ़ते हैं हमारे अगले आपकी तरफ जिसका नाम है share it ये एक file sharing app है एक phone से दूसरे phone में अगर आप file share करते हैं तो इसकी जगह आप use कर सकते हैं files by google या आप use करते थे जेंडर तो जेंडर या share it यूज करने वाले आप use कर सकते हैं files by google बढ़ते हैं हमारे अगले software की तरफ जिसका नाम है cam scanner ये एक file scanner app है जो की काफी useful है बहुत सारे professional workers के लिए क्योंकि वो बहुत सारे documents को scan करते हैं तो इसकी जगह पे अब आप use कर सकते हैं adobe scan या फिर आप use कर lens बढ़ते हैं हमारे अगले software की तरह जिसका नाम है app lock इसकी मदद से आप किसी भी आपको lock कर सकते हैं या अपनी files को private रख सकते हैं इसकी जगह आप use कर सकते हैं not an app lock क्योंकि app lock एक Chinese आप बंद हो चुका है बढ़ते हैं अगले software की तरह जिसका नाम है वीवा वीडियो ये video editing app है यह आपके बहुत सारे option देता है editing के भी इसकी जगह आप use कर सकते हैं आप काइन master video editor जो की बहुत useful है और बहुत easy है use करने में वीवा वीडियो की तरह आप इसको जरूर ट्राइ करें बढ़ते हैं हमारे अगले software की तरफ जिसका नाम है beauty plus यह filter camera app है इस पे आपको बह इसका B612 filter app इन दोने में से कोई भी आप यूज कर सकते हैं instead of beauty plus बढ़ते हमारे अगले आपकी तरफ जिसका नाम है UC news अगर आप एक news person है update रखना चाहते हैं आपने आपको news से तो इसके जगह आप यूज कर सकते हैं google news या मैं personally जो यूज करता हूँ वो है in short जो आपको latest news देता है 60 words में बढ़ते हैं हमारे अगले software की तरफ जिसका नाम है DU battery saver ये battery saver app है जो आपकी uses के साथ battery को थोड़ा save करता है इसके replacement में आप यूज कर सकते हैं greenify greenify भी आपकी battery को इसकी तरह save करता है अब देखते हैं हमारे next software को जिसका नाम है sheen इस पे आपको trendy clothing shoes bags मिलते थ था जिसका नाम था club factory तो आप इनकी जगह use कर सकते हैं mintra app although price vary कर सकता है दोनों ही apps पे बात करते हैं हमारे अगले आपकी तरफ जिसका नाम है WPS office ये एक office app है जो की documents edit करने के काम आता है जैसे कोई word file हो या फिर कोई excel file हो तो इसकी जगह आप use कर सकते हैं Microsoft office इससे best और कोई replacement नहीं हो सकते है इसका अब बढ़ते है next software की तरफ जिसका नाम है EES file explorer ये एक file manager है कोई ना कोई stock file manager आपके phone में जरूर होता है so ये third party file manager है जिससे आप अपनी phone storage को थोड़ा expand करके देख सकते हैं तो इसका एक replacement है solid explorer जो same option आपको देता है इस app को use कर सकते है आप alternative app की तरह अगर आप चाहते हैं बढ़ते हैं हमारे अगले software की तरफ जिसका नाम है MI video call app जो भी लोग इसको video calling की तरह use करते थे बयान होने से पहले तो इनके लिए एक अच्छा replacement है Google duo मैं इसे personally use करता हूं इसका response काफी positive है इस पर जो video calling हम करते हैं वो काफी crisp होती है अगर आपका internet अ सारे लोगों के phone में already होगा जिसका नाम है WhatsApp अगर कोई अभी भी उस app को use नहीं कर रहा है तो आज से use करना start कर सकता है और अब चलते हैं हम अपने last app की तरफ जिसका नाम है TikTok अगर आप एक TikTok user थे तो वैसे तो इसका कोई replacement नहीं है बट फिर भी आप अगर use करना चाहते हैं जैसा similar app तो आप use कर सकते हैं एक ट्रिलर आप या फिर आप use कर सकते हैं रोपो सो यह थे मेरे suggestive alternative app इस वीडियो से अगर आपकी कोई भी help या कोई भी app आप आपने इस वीडियो को देखकर install किया तो आप प्लीज जरूर से comment में बताएं और जाने से पहले इस वीडियो को like कर लें और अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो ऐसी exciting content के लिए चैनल को subscribe कर लें मैं text related content अपने चैनल पर upload करता रहता हूं और अगर आपको भी मेरी तरह tech में impressed है तो आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें मिलता हूं आपसे next video तब तक के लिए good bye